Hello guys, आपके आर में पास बहुत सारो कमेंट्सक्राइब हैं, आप में से काफी सारो लोग में से पूस्टे हो इसमें details वाला folder होता है, इसका मतलब क्या होता है इसमें कंवन सी ऊपनी ये और guys साथ मैं इसमें इतना सारे data क्यों waste हो रखा होता है, देख सकते हो मेरे images में 198MB video में 1.2GB system में 13GB पर यहाँ पर others वाली file में 26.3GB तो इतना सारे data जाता का है जबकि मेरे phone में बहुत ही कम app से फिर भी others वाले folder जो है वो जाहतर भरा रहता है और इसे खाली कैसे करना है तो एक लाइक ज़रूर से कर देना क्योंकि आपका एक लाइक हमें बहुत ज़ादा motivate करता है और हमारे चैनल पर आपको ऐसे ही रोजाना tips and tricks and latest update की वीडियो सबसे पहले देखने को मिलती है तो सस्क्राइब ज़रूर से करके रखना तो चले यार बिना कीसदेरी के वीडियो को शुरू करते है तो यार जैसा कि आप देख सकते हूँ अभी जो मेरे others folder में storage है वो है 26.09 GB तो यार अब हम इसे कम कैसे करी तो यार सबसे पहला method है आपको gallery में जाना है और आप जो भी photo delete करते हो जैसे कि आप देख रहे हो को अभी मैं बहुत साइफ photos delete कर रहा हूँ बहुत साइफ photos और videos delete कर रहा हूँ तो यार मैंने आपके सामने कुछ photos और videos को अभी delete कर दिया है तो यार जैसी हम इसे delete करते हैं तो ये trash bin में चले जाती है आपको पता होगा और देख सकते हो 26.09 से जो भी हमने delete किया है 900 MB मतलब 90 MB करीब का हमने delete किया वो यहाँ पर add हो चुका है तो यार जैसे अब हम trash bin में जाते हैं तो आपको पता लग गया होगा जो भी हमारी trash bin में photos होती है जिसकी 108 MB की अगर हम इसे clear कर देंगे तो यार 108 MB हमारे all storage में से भी others वाले में से clear हो जाएगा तो trash bin का जो data होता है वो सबसे पहले others में जाता है और अब आप बोलोगे trash bin में तो आपका बहुत कम ता फिर भी our storage तो अभी 26 GB है तो यह सारी storage कहां पे है तो यार सबसे पहले आपको जाना है settings पे settings पे थोड़ा scroll down करने के बाद आपको जाना है apps पे उसके आद आपको click करना है manage apps में जाब जाओगे तो देख सकते हो 71 apps है में इस system में तो आपको यहाँ पे click करना है और show all apps पे click करना है तो देख सकते हो 309 apps शो करना है अब पता नहीं guys इसने इतना storage use क्यों कर रहा है तो अब मैं अपना chrome खोल के check कर लेता हूँ कि इसने मेरा इतना सारे storage क्यों use किया है तो मैं अपना chrome open कर लेता हूँ देख सकते हो camera focus और guys chrome में अभी मेरे पास एक भी tab खुलावा नहीं है अब मैं जाता हूँ अपने downloads पे तो downloads पे भी देख सकते हूँ मेरा कुछ भी download नहीं है जो भी मेरी file है यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ 6KB की file downloaded है और guys अगर मैं जाता हूँ किसी और चीज़ पे देख सकते हूँ तो मेरा chrome पूरा का पूरा खाली है और इसमें कुछ भी नहीं है फिर भी guys अगर आप इसका data देखोगे यहाँ पे तो इसने 20.7GB data ले रखा है उसके आप फोटो ने 0.9GB और बाकि आप देख सकते हूँ इन सबने data ले रखा है तो mainly जो मेरा data लिया है वे chrome ने तो chrome पे जाना है मुझे clear data कर देना है तो मैं यहाँ पे clear cache कर देता हूँ और ok कर देता हूँ उसके आप guys मुझे क्या करना है अनिस्टॉल अपडेट्स पर क्लिक कर देना है तो guys देख सकते हूँ यहाँ पर यहाँ पर यह जो फाइल है अनिस्टॉल अपडेट्स करने के बाद तो यहाँ पर बन चुकी है 143KB की जो क्यार बहुत ही कब है अब हम अपना यहाँ पर स्टॉरेज चेक कर लेते हैं कि जो अधर स्टॉरेज है वो कितना भरा हुआ है अब आउट फोन में जाता हूँ और यहाँ पर स्टॉरेज देख सकते हो 24GB हमारी खाली हो चुकी है और लाइफ खाली हो चुकी है अदर में से भी 5GB बस बची है तो आपको मैंने अपस में दिखाया जो भी वहाँ पर फाइल्स थी जैसकि आपने देख लिए बहुत सारी में स्टॉरेज खाली हो गई है और जबकि Chrome में मेरा एक भी डेटा नहीं था फिर भी मेरी पता नहीं सारी स्टॉरेज क्रोम ने क्यों खा रखी थी तो आप ऐसे ही आपको एर मैनेज अपस में जाने का बार आपको मैनेज अपस में जाना है मतलब हट जाएगा वहां से डेटा जैसे कि 20GB डेटा क्रोम ने खा रखा था और मैं परेशान होता है कि मेरे स्टॉरेज इतनी खाली कैसे होगे जबकि ना फोटो या वीडियो से है तो आपका भी ऐसा कुछ हो सकता है कभी यूट्यूब खा सकता है प्ले सर्विस जो भी आपकी खा रही हो तो वहां से आप अपना डेटा जरूर से खाली कर देना तो आज की वीडियो में आशा करता आपको समझ में आया गया होगा कि यह आदर चीजे क्या होती है और आपको इसे कैसे हटाना है तो आप ऐसे आसानी से हटा सकते हो अपने आदर स्टोरेज को वी वीडियो को लाइक जरूर से कर देना और चैनल पर नहीं हो तो ऐसे ट्रिक्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना थैंक यू गाइस मेरा वीडियो देखने के लिए